एक दिन पहले आंद्रे रसेल कनाडा लीग में खेल रहे थे, शून्य पर आउट हुए और जैसे ही शून्य पर आउट हुए उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो अनफिट है। अब जिस तरह की वो ट्रेनिंग करते हैं, जिस तरह से वो मैदान पर क्रिकेट खेल रहे हैं, उसको देखकर कहीं से नहीं लगता कि वो अनफिट है। और ऐसे में प्रवीण, सवाल तो खड़े होंगे फिर कि आप एक दिन पहले कनाडा लीग खेल रहे हैं और अगले दिन देश के लिए खेलने के लिए मना कर रहे हैं। और ये कैरिबियन क्रिकेट का वो काला सच है जो धीरे धीरे अब सामने आ रहा है और लोग ये मानने पर मजबूर हो गए कि इनके लिए क्लब क्रिकेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बनस्पत देश के।
देखिए राजीव भाई, ये लोग मस्त मौला खिलाड़ी हैं, चाहे गेल हो, चाहे रसेल हो, चाहे सुनील नारायण हो, चाहे ब्रावो हो, तो ये तो इनके बारे में ये नहीं कह सकते कि ये खेलेंगे नहीं खेलेंगे, इनके ये मस्त मौला खिलाड़ी रहे हैं।
जी। जी।
लेकिन हाँ, ये बात सच है कि पहले देश आता है, उसके बाद में ये सारी लीगें आती हैं।
जी।
हिंदुस्तान के खिलाड़ियों से सीखना चाहिए इन, इन प्लेयरों को। लेकिन अब उनके मन में क्या सोच है, उनकी क्या कैसी निर्णय ले रहे हैं, हमारे तो समझ में आ नहीं रहा। लेकिन ठीक है, खेलना चाहिए, लेकिन देश के देश पहले होता है और ये लीग लीग बाद में होती है।
जी बिल्कुल।
पैसा तो आप कभी भी कमा लोगे, किसी भी तरीके से कमा लोगे, लेकिन देश पहले होता है, देश के लिए खेलना जरूरी होता है।
बिल्कुल। और निखिल भी हमारे साथ जुड़ गए इस चर्चा में। निखिल, आप किस तरह से देखते हैं, 24 घंटे पहले वो कनाडा लीग खेल रहे थे और वहीं से वो कहते हैं कि वो अनफिट हो गए, उनके घुटने में चोट है। अब सवाल बड़ा ये है, अगर घुटने में चोट है तो फिर वो मैच कैसे खेल रहे थे, इतनी फिटनेस कैसे कर रहे हैं, इतने जिम में इतना वेट ट्रेनिंग कैसे कर रहे हैं? और आपको लग रहा है ये इंटर आईसीसी को भी यहाँ पे इंटरफेयर करना चाहिए कि आप अगर लीग खेल रहे हैं और कंट्री के लिए मना कर रहे हैं तो फिर आप क्रिकेट कहीं भी नहीं खेल सकते हैं?
ना, आईसीसी इसमें नहीं मैं इंटरवीन करेगा। राजीव भाई, फ़र्क ये है, इस समय वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड जो है वो लाचार है। इन खिलाड़ी जो ये अलग अलग देशों में जाके T twenty league as a professional खेलते हैं, ये इंतज़ार करते हैं कि जब वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड को हामी भरनी होगी तभी इनको बुला के खिलाएंगे और एक तरीके से पूछेंगे कि आप तैयार हैं खेलने के लिए या नहीं, क्योंकि पैसे हैं नहीं।
जी। जी। जी।
और वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड दूसरी तरफ से सख्त कदम इसलिए नहीं उठा सकता क्योंकि इनका जो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर है उसमें से खिलाड़ी नहीं निकल के आ रहे हैं।
हाँ।
लेकिन निखिल, आप आप कह रहे हैं कि आईसीसी इंटरवीन नहीं करेगा, अगर आईसीसी नहीं करेगा तो फिर हर कंट्री के खिलाड़ी ऐसे करने लगेंगे। और क्योंकि इतने प्लेटफॉर्म आपके पास खुल चुके हैं, आप देश के लिए ना खेलें, आप क्लब के लिए खेलें, पैसे आपको उतने ही मिल रहे हैं। तो अंत में अगर जो बॉडी क्रिकेट कराती है उनको आके सामने आना पड़ेगा कि आप कंट्री अगर है वहां पे कंट्री खेल रही तो फिर आप कंट्री के लिए जाएं खेलने, नहीं तो फिर कोई भी नहीं खेलना चाहेगा, वो चाहे हिंदुस्तान का क्रिकेटर हो, पाकिस्तान का हो या वेस्ट इंडीज का।
राजीव भाई, मुझे नहीं लगता कि आईसीसी इंटरवीन करेगा, क्योंकि आईसीसी कहता है कि हमने ही इन लीग्स को हामी भरी है।
जी।
हाँ।
तभी मैंने आज नहीं, आज से चार साल पहले बोला था कि आईसीसी कस्टोडियंस हैं इस खेल के, इनको बहुत संभल के हामी देनी होगी या अलाउ करना होगा कि अलग अलग देश में आप ये लीग चालू करने दीजिए, नहीं तो अंत में होगा क्या, नुकसान किसका होगा?
जी।
आईसीसी का ही नुकसान होगा, क्योंकि जब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट होती है, विश्व कप होता है, तभी आईसीसी पैसा कमाता है।
जी।
लेकिन आप अलग अलग लीग्स ये चालू कर देंगे तो आपने बिल्कुल सही कहा, भारत को छोड़ के सभी देश जो है फिर के खिलाड़ी अलग अलग लीग में खेलेंगे।
जी।
भारत में ये दिक्कत आपको कभी नहीं आएगी, क्योंकि बीसीसीआई जो है वो सख्त कदम उठा सकता है, क्योंकि हमारा डोमेस्टिक स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है। हमारे अगले आने वाले खिलाड़ी जो है वो बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो रहे हैं, क्योंकि रणजी ट्रॉफी जो है वो अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी को एक तरीके से तैयार कर रही है। लेकिन बाकी देशों में ये परेशानी आएगी, तो ये बहुत संभल के कदम उठाना चाहिए था आईसीसी को।
जी। बिल्कुल चलिए, बिल्कुल रितेंद्र भी हमारे साथ इस चर्चा में शामिल हो रहा है। रितेंद्र, आप किस तरह से देख रहे हैं वेस्ट इंडीज क्रिकेट में वहां के क्रिकेटर्स वहां की क्रिकेट को खराब कर रहे हैं और बाकी के क्रिकेटर्स के लिए एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं कि आप देश के लिए ना खेलें, आप आके क्लब खेलें, आप लीग खेलें, क्योंकि पाकिस्तान से कुछ खिलाड़ी रिटायर हो रहे हैं, वो वहां पे खेलना चाहते हैं और कई ऐसे कंट्रीज के खिलाड़ी हैं जो क्लब क्रिकेट यानी कि बिग बैश खेलना चाहते हैं, कनाडा लीग खेलना चाहते हैं, आईपीएल खेलना चाहते हैं, लेकिन जैसी बात कंट्री के लिए आती है वो मना कर देते हैं। अब ऐसे में दोष आप किसका देख रहे हैं?
राजीव, सबसे पहले तो ये आपको सोचना होगा कि आप क्रिस गेल क्यों बने, आप एंड्रे रसल क्यों बने। इसलिए बने क्योंकि आप अपने देश के लिए खेले, आपने अच्छा किया, तो आज आपकी डिमांड है, लीग्स आपको खिलाना चाहती हैं। तो अगर आप पहले लीग को यहाँ पे प्रेफरेंस दे रहे हैं तो वो सरासर गलत है। और यहाँ पे मैं तारीफ करना चाहूंगा बीसीसीआई की।
जी
बीसीसीआई ने अपना पॉइंट क्लियर कर रखा है हमेशा से जब ये लीग्स की बात आती है कि अगर आप रिटायर्ड प्लेयर हैं तभी आप ये लीग खेल सकते हैं।
जी
अगर आप भारत के लिए खेल रहे हैं या आपकी विचारधारा है, आप भारत के लिए खेलना चाहते हैं तो आपको कोई परमिशन नहीं है ऐसी लीग्स में जाने की।
लेकिन रितेंद्र, कुछ आंकड़े आपके बगल में चल रहे हैं। रितेंद्र, कुछ आंकड़े यहाँ पर हम वेस्ट इंडीज के दिखा रहे हैं।
मैं परवीन को बात
क्रिस गेल हो, किरान पोलार्ड हो या आंद्रे रसेल हो, वो छह या सात मैच पिछले दो सालों में खेले अपनी कंट्री के लिए। और ओवरऑल लीग की बात करें तो 50 से ज्यादा लीग वो खेल चुके हैं अलग अलग कंट्रीज में। अब इसको आप किस तरह से देखते हैं?
That is what actually the crux lies Rajiv. अगर आप अपने देश को प्रियोरिटी नहीं दे रहे हैं, uh, मैं मानता हूं कोई कंट्रोवर्सी हो सकती है, uh, फीस की बात हो सकती है, कुछ भी उनके बोर्ड में दिक्कत हो सकती है, बट अगर आप कल आप बल्लेबाजी कर रहे हैं, आज आपका भारत के साथ मैच है, आप इंजर्ड हो गए हैं, तो ये बड़ा सवाल है। तो यहां पे तो यही नजर आ रहा है कि आप लीग्स को प्रियोरिटी पहले दे रहे हैं और देश बाद में।
बिल्कुल, और दोनों हाथों में लड्डू खाने की बात हो रही है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर प्रवीण कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट भी खेलना चाहते हैं कंट्री के लिए ताकि मार्केट बनी रहे, और आप लीग भी खेलना चाहते हैं, कनाडा भी लीग भी खेलना चाहते हैं, बिग बैश भी खेलना चाहते हैं, और ये दर्शाता है कि दोनों हाथ में लड्डू लेना चाहते हैं, क्योंकि वेस्ट इंडीज के एकमात्र ऐसी टीम है जहां के खिलाड़ी इंटरनेशनल क्रिकेट भी खेल रहे हैं और जाके लीग भी खेल रहे हैं और अपनी कंट्री को मना कर देते हैं।
राजीव भाई सौ बात, राजीव भाई।
देखिए राजीव भाई, आप सबकी अप, अपनी अपनी सोच है, चाहे गेल हो वो अपने कंट्री के लिए भी खेलना चाहता है, जैसे निखिल भाई ने कहा और सोढी भाई कह रहे हैं, हो सकता है बोर्ड में कुछ कमी चल रही हो, कॉन्ट्रैक्ट को लेकर कुछ कमी पिछले पिछले कुछ वर्षों में इनके यहाँ पे चल रही थी, तो ठीक है खेल रहे हैं, वो अच्छी बात है खेल रहे हैं, लेकिन कंट्री के लिए पहले खेलना चाहिए।
जी जी जी
पैसे कमाओ, घूम घूम के पैसे कमाओ। ये और निखिल भाई ने भी अच्छी बात की कि बोर्ड ने, हमारे बोर्ड ने एक रखा है कि जब हम रिटायर होंगे तभी खेलेंगे, इसीलिए हमारी शायद क्रिकेट इतनी बढ़िया हो रही है, इतनी अच्छी चल रही है।
जी जी
तो मेरे ख्याल में वही पहले प्राथमिकता देश होना चाहिए। ठीक है, पैसे हर जगह कमा रहे हैं, कैरेबियन लीग हो रही है, टी टेन भी चल गया आजकल, तो सारी जगह है, खेलना चाहिए, लेकिन पहले अपना देश पहले।
जी
मैं तो मेरा मेरा तो यही विचार है।
चलिए हमारे साथ निखिल भी जुड़े हुए हैं। निखिल, ये जो आंकड़े आपने भी देखे होंगे कि देश के लिए छह सात मैच पिछले दो सालों में, और इसके अलावा लीग की बात करें अलग अलग जो कंट्रीज में हो रही हैं, पचास से ज्यादा मैचेस, ये दर्शाता है कि कितना कमजोर, जिस तरह आप कह रहे हैं कैरेबियन बोर्ड कमजोर तो है, साथ ही मैं फिर कहूंगा कि कुछ ना कुछ ऐसा रूल लाना चाहिए कि अगर आप कंट्री के लिए इतने मैचेस नहीं खेलते तो फिर आप किसी भी कंट्री में कोई भी लीग नहीं खेल पाएंगे, क्योंकि अगर आज कड़ाई नहीं हुई तो फिर पूरे मुझे लग रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट पे ये बड़ा खतरा मंडरा रहा है कि क्रिकेटर्स देश के लिए नहीं खेलना चाहते।
जी राजीव भाई, ये आपने जो आंकड़े दिखाए ना, तो ये साफ दर्शाता है सौ बातों की एक बात कि पैसे के लिए खेल रहे हैं सब ये खिलाड़ी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बस बिल्कुल।
जब वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट टीम नहीं खेल रही कहीं तो ये जितनी लीग्स हो रही हो तो अलग बात है, लेकिन ये जब छः मैचेस होते हैं तो यानी कि जब लीग्स नहीं हो रही और वेस्ट इंडीज़ के मैच हो रहे हैं तो वो छः सात मैच जाके वो खेल लेते हैं, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड भी लाचार है, उनके पास ऐसे मैच विनिंग खिलाड़ी हैं नहीं और उनके पास पैसा भी नहीं है कि आप कहें कि भाई जिस तरीके से मिचेल स्टार्क को ऑस्ट्रेलिया ने आईपीएल में आने से रोक दिया क्योंकि विश्व कप की वो तैयारी कर रहे थे, उन्होंने कहा आपका कितने का करार है, अगर चार करोड़ रुपए है, पाँच करोड़ का करार है, तो उसका भुगतान फिर ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड ने किया था ताकि खिलाड़ी का भी नुकसान हो।
प्लेयर ही
लेकिन आज वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड वो ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा, आईसीसी एक तरीके से इंटरवीन कर सकती है कि ये लीग्स में जब अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी खेल रहा है और अभी भी एक एक्टिव प्लेयर है अपने कंट्री के लिए, उसको करार का पूरा पैसा तभी मिलेगा जब वो अपनी देश के लिए कम से कम 80 फीसदी मैचेस साल में खेलेगा, तभी उसको उस लीग के करार के 80 परसेंट पैसे पैसे का वो हकदार होगा, नहीं तो उसको मुश्किल से 15 या 20 परसेंट दीजिए।
जी बिल्कुल
देखिए आईसीसी की वजह से सभी लाइन में आ जाएंगे।
बिल्कुल, और कुछ इंटरेस्टिंग आंकड़े और हम आपको दिखा रहे हैं, और ये आंकड़े बता रहे हैं कि साल 2016 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर्स कैसे लीग मैचेस में बढ़ गए, देश के लिए नहीं खेले और 33 प्रतिशत खाली मैचेस जीत पाए। रितेंद्र, अब ये ये एक और बड़ा हैरत अंगेज आंकड़ा है कि वर्ल्ड चैंपियन टीम 33 परसेंट मैच खाली जीती है वर्ल्ड कप जीतने के बाद, यानी कि उनके खिलाड़ी बिखर गए, वो अलग अलग लीग्स में खेल रहे हैं, देश के लिए नहीं खेल रहे हैं और देश का ग्राफ बहुत तेजी के साथ नीचे जा रहा है।
जी हाँ राजीव, ये तो हद ही हो गई है, आ, क्योंकि जब आप फिट हैं, आप अच्छी फॉर्म में हैं, आप इंग्लैंड जाते हैं, वहां पे अठतीस छक्के लगाते हैं, मैं क्रिस गेल की बात कर रहा हूं, और फिर आप अपने देश के लिए नहीं खेल रहे। एंड्रे रसल ने आग लगाई हुई थी, आज वो अवेलेबल नहीं है। आ, तो यहाँ पे एक छोटा सा मैं इंसिडेंट बताना चाहूंगा। मैं और निखिल पाँच छः साल हांगकॉन्ग सिक्सेस खेलने जाते थे, आईसीसी रिकग्नाइज टूर्नामेंट था, महज दो दिन का टूर्नामेंट, लेकिन बीसीसीआई की रिटर्न परमिशन लेके, और अगर कोई रणजी ट्रॉफी मैच या इंडिया ए मैच होता था हम जा ही नहीं सकते थे।
जी
तो ये है हमारे देश की, अगर हम बात करते हैं बीसीसीआई का जो जो हम प्रेफरेंस वो अपने क्रिकेट को देते हैं, इस लीग को नहीं देते। तो कहीं ना कहीं और देशों को भी ऐसा ही स्टेप लेना होगा, नहीं तो समय दूर नहीं कि ये लीग्स डोमिनेट करेंगी।
तो गमों से रखो दूरी और जीतना है ज़रूरी, कुछ इसी नारे के साथ भारतीय टीम फ्लोरिडा के मैदान पर उतरेगी। हालांकि वहां पर मौसम विभाग की माने तो वहां पर थंडर स्टॉर्म की बात हो रही है प्रवीण, लेकिन थंडर स्टॉर्म तो हम चाह रहे हैं कि भारतीय टीम ले आए वहां पर और मैच जीते, क्योंकि मैच जीतना कहते हैं हर चीज़ का इलाज है कि आप मैच जीते और पिछली बात जो है उसको भूलें और आगे की तरफ देखें।
नहीं बिल्कुल, पिछली बात तो भूलनी चाहिए।
लेकिन विराट तो कह रहे हैं उनको नींद ही नहीं आ रही है।
जो जो <laughs> नहीं होता है, दो तीन दिन दो तीन दिन लग जाते हैं।
जी।
तो मेरे ख्याल में पिछली बातें भूलनी चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए और यही हम लोगों हम लोगों को सिखाया जाता है, चाहे क्रिकेटर हो चाहे कोई भी हो। तो मेरे ख्याल में जो टीम है वेस्ट इंडीज़ की, उनके पास फास्ट बॉलर उतने अच्छे नहीं है जो यॉर्कर डाल दें, और रसेल भी नहीं है, गेल नहीं है, तो बड़ा फ़र्क पड़ता है।
जी। और रसेल भी नहीं है। जी।
हमारी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है इनसे, चाहे बैटिंग हो चाहे बॉलिंग हो चाहे फील्डिंग हो। और ठीक है, सरप्राइज़ कर सकते थे ये अगर गेल होते, रसेल होते।
जी।
पोलार्ड भी पोलार्ड भी अपने देश के लिए कुछ नहीं किया उन्होंने,
हाँ, अभी भारत के खिलाफ उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी बहुत खराब है।
अपने देश के लिए कुछ नहीं किया।
जी।
ठीक है, लीगे लीगों में बड़े बड़े लंबे लंबे छक्के मार रहे हो, क्या कनाडा हो चाहे कोई हो, लेकिन मुझे मुझे नहीं लगता कि उनकी टीम इतनी स्ट्रांग है जितनी हमारी टीम है।
जी, और निखिल के देख रहे हैं आप शर्ट, तो निखिल से भी बात कर लेते हैं।
नहीं मुझे लग रहा है
फ्लोरिडा और कैरेबियन कलर में एकदम निखिल नजर आ रहे हैं। निखिल, लेकिन विराट ने बड़ी इंपॉर्टेंट बातें कही है। अगर आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, एक तो वर्ल्ड कप को लेकर जो दर्द था वो बाहर आया, फिर उनका ये कहना था कि वर्ल्ड कप 2020 की तरफ भी वो देख रहे हैं। ओवरऑल जितनी भी बातें आपने सुनी विराट की, क्या कुछ अगर समअप करना चाहें कैसे समअप करेंगे?
देखिए, दुख तो होगा, इस पर तो कोई दो राय नहीं राजीव भाई, और सब जानते थे कि जिस तरीके की भारतीय टीम है और जिस तरीके का उनका प्रदर्शन था लीग फेज में, ऐसा लग रहा था फाइनल में खेलेगी और उम्मीद कर रहे थे एक और अच्छा दिन और हम विश्व कप जीत जाते, विश्व विजेता कहलाते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
जी। जी।
लेकिन ये कड़वा सच है खेल का कि चाहे आप विश्व चैंपियन हैं, चाहे आप हार गए हैं, वो कल था, वो भूतकाल में आप नहीं जी सकते, आपको वर्तमान में जीना होगा। अब आज से एक और प्रतियोगिता चालू हो रही है, एक और श्रृंखला चालू हो रही है और आपको तैयारी करनी है अगले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए।
जी।
इसीलिए आपने देखा होगा कि किस तरीके से युवा खिलाड़ियों को मौका दिया जा रहा है टी ट्वेंटी मुकाबलों में। अब तैयारी चालू हो गई है, ये अच्छी एक बात है विराट की और बीसीसीआई की और सभी की कि हम थोड़ा सा आगे प्लानिंग करते हैं।
जी। जी।
और टी ट्वेंटी विश्व कप से पहले भी आप देखिएगा कि हम लोग कितने सारे टी ट्वेंटी मुकाबले खेलेंगे, तो एक तरीके से आप अपने स्किल्स को ना बार बार रवा कर रहे हैं, क्योंकि आपने उसी फॉर्मेट में टी ट्वेंटी का विश्व कप खेलना है।
चलिए रितेंद्र, आप बड़ा मुस्कुरा रहे हैं, उसका एक तो राज बता दीजिए, और दूसरा ये कि दो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने देखी विराट कोहली का बॉडी बॉडी लैंग्वेज आप देख रहे हैं, मुंबई में भी देखा आपने और अब फ्लोरिडा में भी देखा, किस तरह आप देखते हैं as a captain Virat Kohli हार के बाद, इतनी बड़ी हार के बाद जब अपनी टीम को आगे लेके जाएंगे?
रजी, सबसे पहले तो बॉडी लैंग्वेज विराट की मैं अभी आपको बताता हूं। जो लैंग्वेज यहाँ निखिल यूज कर रहे हैं ना, इतनी शुद्ध हिंदी भूतकाल में, वर्त, वर्तमान में, आ, तो ये कमेंट्री जो कर रहे हैं ना अब रेगुलर, ये उसका सिटा है। आ, तो वेल डन निखिल, ऐसी आप हिंदी बोलती रहिए और हम सीखेंगे आपसे। और जो आप बॉडी लैंग्वेज की बात कर रहे हैं ना विराट कोहली की, आ, मुझे ऐसा लगता है राजीव, एक ऑरा क्रिएट हो गया था कि भारत ही वर्ल्ड कप जीतेगा, आ, और इस करके जो अब cricket is game of glorious uncertainties, Bharat हार गया है, बट I am sure कुछ समय लगेगा और विराट कोहली इस जीत के बाद West Indies, I am sure he will be a settled man. और मुझे सिर्फ एक ही यहां तमन्ना है मेरी, नंबर चार का जो प्रेडिकामेंट है ना, ये सीरीज जवाब दे दे।
चलिए नंबर चार को लेकर रितेंद्र की परेशानी लगातार बढ़ती जा रही। जितना परेशान सेलेक्टर्स नहीं थे उससे कहीं ज्यादा रितेंद्र सोढी परेशान है नंबर चार को लेकर। विराट कोहली ने नंबर चार को लेकर क्या कुछ कहा और कितनी उम्मीदें वो ऋषभ पंत से रख रहे हैं और युवा ब्रिगेड के बारे में क्या कुछ उन्होंने कहा, ये वो सुन लेते हैं।
I think it's it's a great opportunity for the guys stepping in um, to deliver what we need from them as a team um, and really cement their spots. Um, you know, not not having the two finishers that you mentioned, Hardik and MS, around is um, different uh, to what we are used to, but also, as I said, presents an opportunity for the guys coming in to show what they have and um, you know, looking up uh, or looking forward to the uh, 2020 World Cup uh, next year. His experience has always been um, a crucial factor for us. Um, having said that, as I said, it's a, it's a great opportunity for someone like Rishabh Pant um, to really play a lot of international cricket, um, you know, uh, show his credentials, really um, unleash his potential at this stage. We know how much uh, ability he has, and we all want him to become a consistent um, performer for the Indian cricket team.
तो ऋषभ पंत पर एक बार फिर बहुत भरोसा जता रहे हैं विराट कोहली। रितेंद्र, आप किस तरह से देख रहे हैं ऋषभ पंत को? वो ऊपर की नंबर पे बैटिंग कराएंगे, भरोसा भी दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि उनके पास एक अच्छा मौका है, तीनों फॉर्मेट में वो खेलेंगे इस वेस्ट इंडीज दौरे पे। किस तरह आप देख रहे हैं ऋषभ पंत पे जिस तरह का भरोसा कप्तान ने जताया?
मैं तो यही कहूंगा, ऐसा भरोसा अगर 10 साल पहले भी कप्तान अपने प्लेयर्स पे जताते ना, तो बहुत से लोग काफी लंबी क्रिकेट खेलते भारत के लिए।
जी।
बट ये बड़ा मौका है और ये आखिरी मौका भी हो सकता है।
निकी कब रिटायर किया था?
ऋषभ पंत को अपने आप को थोड़ा रिकलेक्ट करना होगा। शॉट्स
निखिल का ये कहना है आप अपना दर्द तो नहीं बता रहे हैं।
देखिए <laughs> निखिल, ये आपका दर्द भी हो सकता है, परवीन का भी दर्द हो सकता है, ये तमाम उन क्रिकेटर्स का
नहीं मेरा नहीं है, नहीं मेरे
मैं हमारा दर्द
दर्द हो
मेरे
भी
है जो पिछले सात आठ साल पहले खेलते थे।
नहीं मेरा नहीं है रितेंद्र भाई।
चलिए निखिल, और युवा खिलाड़ियों के लिए बड़ा बड़ी पॉजिटिव बातें
प्रवीण, हाँ आपका नहीं है, आपसे बाद में बात करेंगे।
ठीक ठीक।
निखिल, युवा खिलाड़ियों के लिए बड़ी पॉजिटिव बातें करी हैं विराट ने। उनका ये कहना है कि बहुत अच्छा मौका है कि वो अपनी प्लेस को सीमेंट करें। आपको लग रहा है ये जो सात आठ खिलाड़ियों का एक पूल गया है इस टी ट्वेंटी सीरीज के लिए, बड़ा इंपॉर्टेंट होगा अगले जो ये मैचेस यहाँ पे वेस्ट इंडीज में खेलेंगे?
देखिए राजीव भाई, सभी के लिए ये बहुत बढ़िया मौका है। ऋषभ पंत के लिए हम सब जानते हैं कितने प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं, लेकिन अपने प्रतिभा को न्याय देना होगा कि बड़ी बातें करना कि चार नंबर के लिए मैं तैयार हूँ, अच्छी अच्छा लगता है सुन के, बट अंत में जिम्मेदारी के साथ आपको मैचेस खेलने हैं, आपको मुकाबले जिताने हैं।
जी जी।
आप ये नहीं कि आप जीत की दहलीज पे खड़े हैं और आप आउट होके वापस चले जाएंगे और फिर वो मैच जो है वह मुश्किल में पड़ जाता है।
जी।
कोई भी युवा खिलाड़ी हो, मौका अच्छा है, उस मौके को बनाएं। और मैं सिर्फ यही चाहूँगा कि हर खिलाड़ी को एक ही नज़रअंदाज से ट्रीट किया जाए, किसी को जल्दी ड्रॉप ना करें, किसी को जल्दी पिक ना करें।
चलिए, तो प्रवीण, आप हमेशा भविष्यवाणियां बड़ी अच्छी करते हैं, तो फ्लोरिडा में थंडरस्टॉर्म को छोड़ के किस तरह की उम्मीद आज रख रहे हैं, क्या होगा आज सीरीज के पहले मुकाबले में?
नहीं, ज़बरदस्त, हमारी टीम बहुत ज़बरदस्त है। और जैसे निखिल भाई बोल रहे हैं ऋषभ पंत के बारे में, उसको पूरा मौका देना चाहिए।
जी
वो ऐसा खिलाड़ी है कि वो कभी भी मैच अलट पलट कर सकता है, लेकिन उसकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो जल्दी से जल्दी से जल्दी से मैच्योर।
जल्दी से स्कोर बता दिए क्या होने वाला है आज, कौन जीत रहा है आज मैच?
नहीं, हिंदुस्तान ही जीतेगा ऑब्वियसली।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रवीण आपका, निखिल भाई आपका भी और रितेंद्र आपका भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही।